हेलो प्यारे बच्चों, आज हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि 12th class में हर साल लगभग आते ही आते हैं। ठीक है, पहला क्वेश्चन है, एक Pratham Koti की अभिक्रिया 60 मिनट में 75% पूरी हो जाती है। ठीक है, एक Pratham Koti की अभिक्रिया है 60 मिनट में 75% पूर्ण हो जाती है, तो इसका अर्धायु काल क्या होगा, थोड़ा समझ लो ज़रा। देखो अब हल देखते हैं इसका बेटा, हल क्या होगा। देखो मान लीजिए कोई Pratham Koti की अभिक्रिया है ए टू प्रोडक्ट, यह है Pratham Koti की अभिक्रिया। देखो जब t equal to zero time होगा तो उस समय इसकी जो सांद्रता होगी पूरी की पूरी 100% होगी। 100 होगी कि नहीं होगी बेटा? 100% मान लो 100 होगी और प्रोडक्ट यहाँ पे कुछ भी नहीं बना होगा। लेकिन कह रहा है t equal to जैसे ही 60 मिनट होते हैं बेटा, जैसे ही 60 मिनट होते हैं तो 75% पूरी हो जाती है। तो कितनी हो जाती है वो? 75% पूरी हो जाती है, मतलब 100 में से 75 हो जाती है वो। ठीक है, तो इसका मतलब 100 में से तो 75 घटे होंगे, 100 माइनस पिछहत्तर प्रतिशत, तो रिएक्टेंट कितना जाता है? 25 रह जाता है यहाँ पर। ठीक है, वो लिखने की कोई जरूरत नहीं है, समझ जाए वो तुम यहाँ पे, क्लियर। चलो, तो इस कंडीशन में अभिक्रिया का अर्ध आयु काल हमें टी हाफ ज्ञात करना है कि कितना होगा। एक सूत्र तो हमें पता ही है, एक बात तो आप जानते ही हो बेटा, आप जानते हो कि जो टी हाफ इक्वल टू होता है टी हाफ, आप जानते हो टी ज़ीरो पॉइंट फाइव लिख लो, चाहे T zero point five equal to होता है zero point six nine three upon K. ये चीज़ तो पढ़े हो ना आप लोग, ठीक है। ये एक होता है फॉर्मूला, या इसको हम ऐसे कह सकते हैं k equal to zero point six nine three upon T zero point five, ये, ये एक सूत्र होता है। तो यहाँ से हम अर्ध आयु काल ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन यहाँ अगर हमें k की वैल्यू पता होगी तभी तो अर्धायु काल ज्ञात कर लेंगे हम लोग। तो k की वैल्यू ज्ञात करने के लिए देखो हम कौन Pratham Koti अभिक्रिया का समाकृत वेग समीकरण लगाते हैं। ठीक है, तो देखते हैं नाउ हम जानते हैं एक फॉर्मूला होता है k ज्ञात करने के लिए, k equal to two point three zero three upon T log ten base a upon a minus x. ठीक है, यही तो होता है बेटा फॉर्मूला। ठीक है, अब देखो k equal to two point three zero three upon T, T कितना दे रखा है 60 मिनट, टी कितना गया ये है 60 मिनट, तो यहाँ लगा दो 60 minute log ten base, ten base लिखना कोई जरूरी नहीं है, बता दिया है आपको। एक की वैल्यू पहले से कितनी थी 100 थी, और बाद में कितने रहेगी 100 माइनस पिछहत्तर, 100 माइनस पिछहत्तर, ठीक है, अब सॉल्व करेंगे k equal to two point three zero three upon साठ लॉग, ये देखो ये हो जाएगा सौ अपॉन पच्चीस, पच्चीस रह जाएंगे, पच्चीस चौके सौ हुआ करते हैं, तो k equal to two point three zero three upon साठ लॉग टू की पावर टू, चार को लिख सकते हैं दो की पावर दो, तो ये आ जाएगा। देखो हम जानते हैं अगर कौन लिखा होता है लॉग ए की पावर एम, तो इसको हम लिख सकते हैं एम लॉग ए, ये तो पढ़े ही होंगे आप लोग, ठीक है। तो ऐसे ही ये हो जाएगा k equal to two point three zero three upon साठ, यहाँ हम लिख सकते हैं टू लॉग टू, ठीक है। और मैं आपको बता दूं जो लॉग टू होता है बेटा, लॉग टू की जो वैल्यू होती है वो होती है पॉइंट तीस दस, ठीक है। तो देखो और एक चीज़ तो आप जानते हो के इक्वल टू इतना भी तो होता है, ठीक है। तो हम देखो इसको सॉल्व कर रहे हैं, थोड़ा देखेंगे ज़रा। देखो तो के की जगह पे ये वैल्यू फिट कर दो, के की जगह वैल्यू फिट कर दो point six nine three upon के की जगह पे हम के की जगह हम क्या लिख सकते हैं point six nine three upon T, T zero point five मतलब टी हाफ इक्वल टू ये हो जाएगा two point three zero three upon साठ मल्टीप्लाई टू, और लॉग टू की वैल्यू कितनी है पॉइंट तीस दस, पॉइंट तीस दस, ठीक है बेटा। तो point six nine three upon T zero point five equal to, बेटा देखो मैं आपको बताऊं एक बात याद कर लो, नोट करके याद कर लो, याद कर लो आप लोग, क्या याद करोगे, पॉइंट दो two point three zero three multiply point तीस दस की जो मान होता है पॉइंट सिक्स नाइन थ्री आता है, ये बात याद कर लो, बहुत जगह काम आएगी आपके, ठीक है। तो इसकी जो वैल्यू आती है कितनी आती है, point, point six nine three upon, तो इनकी और इनकी मल्टीप्लिकेशन है, इनका और इनका मल्टीप्लिकेशन है, मल्टीप्लाई टू, ठीक है, अपॉन ये साठ, तो ये से ये कैंसिल हो गया, ठीक है, और ये कट गया तो आ जाएगा तीस, तो टी ज़ीरो पॉइंट फाइव मतलब टी अर्धायु काल इक्वल टू आ गया तीस मिनट, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका तीस मिनट, ठीक है। दिख रहा है आप लोगों के लिए तीस मिनट इसका आंसर आ चुका है, दिख रहा है, चलो ठीक है। चलो बेटा आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसी तरीके का, मुझे उम्मीद है समझ में आ गया होगा। बेटा इस क्वेश्चन का सोल्यूशन देखेंगे हम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का देखो, एक Pratham Koti का अभिक्रिया का अर्धायु काल साठ मिनट है, तो इसमें गिवन that, बेटा देखो गिवन है, गिवन that एक Pratham Koti का अभिक्रिया का जो Pratham Koti अभिक्रिया है इसका जो अर्धायु काल है कितना है, साठ मिनट है, ठीक है। तो कितने समय में t equal to find out करना है, कितने समय में अभिक्रिया नब्बे प्रतिशत पूर्ण हो जाएगी, ठीक है, कितने समय में अभिक्रिया नब्बे प्रतिशत पूर्ण हो जाएगी। तो देखते हैं बेटा, फॉर्मूला होता है, देखो समाकलित वेग समीकरण का सूत्र क्या होता है, T equal to T equal to two point three zero three, ठीक है, ये हम के इक्वल टू सकते हैं, K equal to two point three zero three upon T log ten base A upon A minus X. ये तो फॉर्मूला होता है Pratham Koti अभिक्रिया का समाकल समीकरण का। तो K equal to K equal to हो जाएगा two point three zero three upon T, T तो फाइंड आउट करना है, टी तो हमें ज्ञात करना है बेटा, है ना, और लॉग ए, ए जगह कितना लिखते हैं सौ अपॉन सौ माइनस कितना हो गया नब्बे, सौ में से नब्बे प्रतिशत पूर्ण हो गया, ठीक है, ये हो जाएगा। अच्छा, तो अर्धायु काल इसमें दे रखा है, अर्धायु काल का यूज़ कैसे करेंगे, क्योंकि हम एक बात जो जानते हैं, हम जानते हैं के इक्वल टू होता है point six nine three upon T zero point five, तो यहाँ पे हम अर्धायु काल में लगा देंगे, तो के की वैल्यू इधर लगा दो, तो जाएगा point six nine three upon T zero point five, अभी ऐसे लिख देते हैं इक्वल टू, ये हो जाएगा टू जीरो, ये हो जाएगा बेटा अपॉन टी, तो लॉग देखो ये हो जाएगा सौ बटे दस, तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। एक बात तो मैं बताऊँ, log ten base ten equal to log ten base ten लिखा तो इसकी वैल्यू होती है एक, ठीक है, टेन टेन बेस टेन ही तो बचा है ये लॉग, है ना। तो हाँ एक लाइन और बढ़ा दो, point six nine three upon T zero point five equal to two point three zero three upon T, ये हो जाएगा लॉग टेन बेस टेन, और लॉग टेन बेस टेन की वैल्यू होती है एक, ठीक है। अच्छा एक बात तुम जानते हो, इस चीज़ को हम कैसे इसको लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं बेटा पॉइंट तीस दस गुणे two point three zero three, इसको ऐसे लिख सकते हैं तोड़ करके, ठीक है, और T zero point five equal to two point three zero three upon T, ठीक है बेटा। और टी तो हमें दे ही, ये अर्धायु काल की वैल्यू दे रखी है, अर्धायु काल की वैल्यू कितनी दे रखी है साठ मिनट, तो यहाँ पे साठ लिख दो और यहाँ पे टी लिखा है और इसकी वैल्यू तो हो गई एक। अब ये से ये कैंसिल हो जाएगा, देखो बचा कितना, देखो कितना बचा, बचा है पॉइंट तीस दस अपॉन साठ equal to one upon T, right. तो टी इक्वल टू कितना हो जाएगा, टी इक्वल टू हो जाएगा साठ बटे पॉइंट तीस दस। चाहो तो दो अंक छोड़ भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब बेटा पॉइंट हटाओ और दो जीरो ऊपर और बढ़ाओ, ठीक है। अब पॉइंट से ये जीरो से जीरो कैंसिल हो गया। अब देखो तीन दूनी छः, तो दो सौ मिनट आ गया। टी इक्वल टू कितना आ गया, लगभग दो सौ मिनट, इतना समय लगेगा, ठीक है। समझ में आया बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही आता है पेपर में। ये क्वेश्चन और देखते हैं जरा, चलो नोट करो उसको फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, लिखा है यदि किसी Pratham Koti की अभिक्रिया का 99%, यदि किसी यदि किसी Pratham Koti यदि किसी Pratham Koti अभिक्रिया का 99% नब्बे मिनट में पूर्ण हो जाता है। नब्बे मिनट में यदि किसी यदि किसी Pratham Koti की अभिक्रिया का 99% नब्बे मिनट में पूर्ण हो जाती है, ठीक है बेटा, तो 50% पूर्ण होने में लगा समय बताओ। तो, तो 50% पूर्ण होने में लगा समय बताओ, लगा समय बताओ। ठीक है, बहुत सरल क्वेश्चन है, देखने में डर लगता होगा आप लोगों को, कितना कठिन क्वेश्चन है, बहुत सरल। नहीं बेटा, कोई अभिक्रिया है, कोई अभिक्रिया है Pratham Koti की निन्यानवे प्रतिशत पूर्ण होने में नब्बे मिनट का समय लगता है उसको, ठीक है। तो इस अभिक्रिया को पचास प्रतिशत पूर्ण होने में कितना समय लगेगा? पचास प्रतिशत पूर्ण होने का मतलब ये है बेटा कि अर्ध आयु काल क्या होगा। पचास प्रतिशत पूर्ण होने का मतलब क्या है? अर्ध आयु काल, ठीक है, क्योंकि सौ प्रतिशत अभिक्रिया पूरी होती है और पचास प्रतिशत पचास प्रतिशत कंप्लीट हो जाती है, तो उसका मतलब ये बहुत समय हो जाता है अर्ध आयु काल। तो इसमें अर्ध आयु काल हमें समय, अर्ध आयु काल ज्ञात करना है इसमें, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे हमारे लिए टी हाफ ज्ञात करना है, ठीक है। सोल्यूशन देखते हैं इसका। तो किसी Pratham Koti की अभिक्रिया का निन्यानवे प्रतिशत नब्बे प्रतिशत नब्बे मिनट पूर्ण होता है, तो टी इक्वल टू दे रखा है नब्बे मिनट ज्ञात दे रखा है हमारे लिए ये, और हमारे लिए टी हाफ ज्ञात करना है, ठीक है। तो एक सूत्र होता है, हम जानते हैं टी हाफ इक्वल टू होता है point six nine three upon K, ठीक है, और के फाइंड आउट करना है, ठीक बेटा। या इस सूत्र को हम लिख सकते हैं K equal to point six nine three upon T half, ठीक है। तो के इक्वल टू एक सूत्र और भी तो होता है, एक बात हम और भी तो जानते हैं, हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि K equal to two point three zero three upon T, T देखो बेटा, K equal to two point three zero three upon T log ten base A upon A minus X, ठीक है। तो K equal to two point three zero three upon T, T कितने दे रखा है बेटा, नब्बे मिनट, नब्बे, ठीक है। उसके बाद लॉग टेन बेस, तो पहले कितनी थी, पहले सौ थी ये, उसके बाद सौ माइनस नाइन्टी नाइन, ठीक है, यही तो आएगा। उसके बाद बेटा तो के की वैल्यू होती कितनी है, point six nine three upon T half equal to point three zero three upon नब्बे, और ये हो जाएगा लॉग सौ अपॉन वन, ठीक है, यहाँ वन बचेगा। अच्छा, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं बेटा, चलो इसको अभी छोड़ो, point six nine three upon T half equal to two point three zero three upon नब्बे। इसको लिख सकते हैं बेटा लॉग सौ के लिख सकते हैं लॉग, लॉग सौ को देखो क्या लिख सकते हैं, देखो लॉग सौ को हम लिख सकते हैं लॉग टेन बेस टू, ठीक है, और फिर टेन बेस टू को हम लिख सकते हैं two log ten, two log ten, ठीक है, और लॉग टेन की वैल्यू होती है एक, तो ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाई वन, अर्थात टू आ जाएगा यहाँ पे। यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ आ जाएगा टू, ठीक है, समझ में आ गई बात। यहाँ क्या आ जाएगा बेटा, यहाँ पर टू लॉग टू, तो यहाँ पर ये आ जाएगा टू लॉग टू वैल्यू मतलब टू आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब देखो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं two point three zero three upon point तीस दस, ये लिख सकते हैं बेटा, ठीक है, तीस दस, तीस दस, ये से ये चल बसा दुनिया छोड़ के, ठीक है, और ये कट जाएगा, ये आ जाएगा पैंतालीस, तिरछी मल्टीप्लाई कर देते हैं हम लोग, तो टी हाफ इक्वल टू हो जाएगा पॉइंट तीस दस गुणे पैंतालीस, ठीक है, तो पॉइंट तीस लिख दें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो अब इसकी गुणा करेंगे T one point two equal to, इसकी गुणा कर लो बेटा, देखो पाँच तीन पंद्रह, हासिल लगा एक, और उसके बाद तीन चौक बारह और एक तेरह, ठीक है, फिर से देख लो बेटा, पाँच तीन पंद्रह, हासिल लगा एक, चार तीन बारह और एक तेरह, ठीक है, और एक ये रहा जीरो का, ठीक है। अब दो के बाद दशमलव लगा दो, तो ये आ गया तेरह दशमलव फाइव जीरो मिनट, ये अर्धायु काल इसका आ गया, ठीक है। तो मुझे अच्छी लग रहा होगा, समझ में आ गया। तो बेटा इन सवालों में से एक सवाल हंड्रेड परसेंट आपके पेपर में मिल जाएगा, तीन में से एक हंड्रेड परसेंट यूपी बोर्ड में आना ही आना है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये, ठीक है। तो वीडियो अच्छी कर दिया लाइक, प्यार से कुछ कमेंट। कल मिलते हैं और numerical के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बेटा।